खुशी या परिशानी हालाज से कम खयालाज से अधिक होती हैं। खुशी मिलती जो अपनी शर्टों पर जिंदीगी जिया करते हैं। खुशी उनको मिलती हैं जो दूसरों कोई खुशी के लिए अपनी शर्ट पदल लिया पर उदास इलम हो कि ना कोई याद करना। तुफान में भी वजूद अपना सभाल कर रखना। किसी की जिंदीगी की फुशी हो तुम यही सोच कर अपना खायाल राeton फुचिकी अपने-अपने मायने हैं जनाव एक बच्चा घुपारव हरेश कर खुश्य को एक ऐसा इसा है जिसकी हर सब्सके मनास है तो सक्यप्ते мало है जिसको फुट पर विष्वाच कर खुश रहने का एक सीधा सा मंत्र है कौन क्या कर रहा है क्यों कर रहा है कैसे कर रहा है इससे आप चितना दूर रहेंगे ना अपनी मन की शांती के उतना नजदीक रहेंगे खुशियों का कोई रास्ता रही खुश रहना ही एक रास्ता है यदि आप दूसरों में खुशियां तलाशते हैं तो जनाब आप अकेले हो सकते हैं लेकर इन्हें खुद में तलाशेंगे तो अकेले रहने पर भी आप खुश हो सकते हैं पेश्य को क्या है जनाब वो तो पल पडलती रहती हैं वुशी का पहला उपाएक पुरानी बातों को ना सोचा जाया फुशी से सभर मिलता है और सभर सी खुशी मिलती है परिन ważne असले ढहे जैंव Hall उतना ही तूर चल जाएगी यदि आप शांत मुद्रा में एज जगे उत्यर हो जाएगी तो जिना ये खुद आपके कंदी के पास पैठी जाएगी मत छोड़ना मौका किसी को खुशी देने का बड़े खुशी सीव होते हैं वहों तो किसी को चेहे पर बुसकान लाते हैं जीवन में पूशी का अर्थ लड़ाईयों लड़ना नहीं बल्कि कोई से बचना है पुशलता पूल्दा पीछे हटना भी अपने आप में एक जीत है क्योंकि अभीमान की ताकत फरिष्ट को भी चतान बना देती है और नर्मता साधारन व्यक्ति को भी फरिष्टा बना द इन मुठ्कियों में जो क्याद है ना खुशियां उन्हें पाड़ दो जनाव यह तेलियां तो एद दे वैसे भी खुल जानी है जिसने दूसरों की खुशी में खुद की खुशी देखने का हुनर सीखा है यह इसान कभी भी दुखी नहीं हो सकता जीवन में सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में हैं जिसे लोग कहते हैं कि तुम नहीं कर सकते हैं छोटी-छोटी खुशियां ही तो है जो जीने का सहारा बनती है खुशियां उतनी ही अच्छी है जितनी बुठियों में समाज आए वरना चलकती बिखडती खुशियों को अक्सर नजल लग जात जिन्दिगी को खुश रह कर जीओ क्योंकि रोश चांप सिर्फ सूरज ही नहीं डलता है बल्कि आपकी अन्मोल जिन्दिगी भी डलती है खुशियों के पीच्छ मत भागो भैस्मूस करो हसते रहो हसाते रहो और सदा खुश रहो झाल